विनेश फोगाट लगातार महिला पहलवानों के समर्थन में ब्रजभूषण शरण सिंह के खिलाफ खड़ी नजर आ रही हैं। जिस तरीके से रोते बिलखते हुए कई बड़े खुलासे किए थे, चौंकाने वाले थे, विनेश फोगाट ने एक तरीके से खुली धमकियां भी दे रखी हैं ब्रजभूषण शरण सिंह को। क्योंकि आपको याद होगा एक पुरानी कहावत है, कहा जाता है कि किसी को इतना भी मत डराओ कि उसके मन से डर खत्म हो जाए। आज महिला पहलवानों को देखकर लोग ऐसे ही बातें कह रहे हैं कि इनका इतना ज़्यादा कहीं ना कहीं शोषण हो चुका है, ये इतना टूट चुकी हैं कि अब क्या ही करेंगी ज़िंदगी में। जिस तरीके से विनेश फोगाट ने कई बार कहा कि उन महिला पहलवानों ने अपना दर्द बयां किया और मुझे भी कई बार ऐसा लगा कि अब हमारे सामने कुछ बचा ही नहीं, क्योंकि अगर देश की जनता के सामने जाएंगे वो कैसे हमें स्वीकार करेंगे, हमें गलत नज़र से देखेंगे, क्योंकि जो मामला उठा रहे हैं उस पर सवाल बहुत लोग खड़े कर रहे हैं, लेकिन समर्थन कितने लोग कर रहे हैं ये आप भी जानते हैं। तो विनेश फोगाट ने एक तरीके से खुली धमकी ब्रजभूषण शरण सिंह के खिलाफ दे दी थी कि अब चाहे जो कुछ भी हो जाए, ये व्यक्ति जेल की सलाखों के पीछे जाएगा, तभी हम यहां से धरना प्रदर्शन खत्म करेंगे, वरना हम यहां से हिलने वाले नहीं हैं। क्योंकि ब्रजभूषण शरण सिंह के खिलाफ आरोप लगाते हुए विनेश फोगाट ने साफ कहा था कि आपको 50 बताऊं, 100 बताऊं, 200 बताऊं, 300 बताऊं, 500 बताऊं या 700 महिला या 1000 महिला पहलवान बताऊं जिनके खिलाफ ऐसा होता नजर आया था, जो इस चीज का शिकार हुई थी, जो अपना दर्द जनता के बीच बयां नहीं कर सकती, क्योंकि आज उनका इतना नाम नहीं है। अगर वो ये चीज़ बयां करेंगी तो उनकी कोई सुनेगा भी नहीं। ये देश की कड़वी हकीकत है कि जिसकी बहुत नाम है उसकी सुनी जाती है, लेकिन अगर कोई आ, कहीं ना कहीं नॉर्मल परिवार से सामने आता है, शायद उस मामले को इतनी तूल नहीं मिलती, इतना ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिलता जितना महिला पहलवानों को मिला। लेकिन सपोर्ट मिलने के बावजूद भी क्या कुछ हो रहा है आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से विनेश फोगाट ने खुली धमकी दे रखी है, साथ ही साथ कई बड़े खुलासे भी कर रखे हैं, छेड़छाड़ से लेकर होटल के कमरे, क्या कुछ होता था, कैसे इशारे किए जाते थे, कैसे महिला पहलवानों के साथ क्या कुछ होता था। रोते बिलखते महिला दर्द बयां कर रही हैं। लेकिन इस मामले को कहा जा रहा है कि ये मामला पारिवारिक है, पर एक ही परिवार इस अखाड़े का उतरा हुआ है और वो मेरे खिलाफ खड़ा हुआ है। लेकिन आप सोचें कि किस तरीके से क्या कोई महिला पहलवान जनता देश के सामने, पूरी दुनिया के सामने आकर ये कहे कि मेरे साथ ये हुआ है और इस व्यक्ति को न्याय मिलना चाहिए, जितनी महिला पहलवान है उनको न्याय मिलना चाहिए, और क्या वो सिर्फ ये राजनीतिक मकसद के लिए करेंगी? आप खुद सोचिए जरा इस मामले पर, शायद जवाब आपको मिल जाए। लेकिन ब्रजभूषण शरण सिंह मामले पर लगातार जांच जारी है, जो कुछ भी फैसला आएगा आगे कोर्ट, पुलिस, जो भी बड़े न्यायालय हैं उनसे भरोसा है, उम्मीद है विनेश फोगाट को कि फैसला उनके पक्ष में आएगा। लेकिन जिस तरीके से ब्रजभूषण के खिलाफ खुली धमकियां दी जा रही हैं, साफ कहा जा रहा है गिरफ्तारी पहले होनी चाहिए ताकि वो महिला पहलवानों से दूर रहे और महिला पहलवान सुरक्षित रहे। अब देखते हैं इस मामले पर क्या कड़ा एक्शन होने वाला है। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम जानकारियों के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद।